चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष। हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी जानकार से सलाह जरूर लें।
ॐ नमः शिवाय। मैं जानता हूँ आप मेरी वीडियोस का इंतज़ार करते हैं और बहुत ही अधिक बिज़ी होने के बावजूद भी मैं आपके लिए समय निकाल कर ये वीडियो बना रहा हूँ और ये वीडियो बहुत ही सरल है। इसमें सिर्फ काजल का प्रयोग है और आप काजल लगाकर भी किसी को भी वशीभूत कर सकते हैं। और ये दो तरह से काम करता है, या तो आप खुद काजल लगा सकते हैं या फिर सामने वाले व्यक्ति को। अब सिर्फ करना यह है कि आपको काजल के ऊपर कुछ प्रयोग करना है और उसके बाद आप काजल लगाइए और सामने वाले व्यक्ति आपकी तरफ खींचा चलाएगा। इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं करना, आपको काजल बनानी पड़ेगी। आप मार्केट से ख़रीद के अगर लाएंगे तो उससे बात नहीं बनेगी, आपको नेचुरल तरीके से घर की काजल बनानी है। जैसे भी आप बनाना चाहें, आप पहले काजल बनाइए। काजल बनाने के बाद उस व्यक्ति की तस्वीर आपको सामने रखना है। उस व्यक्ति की तस्वीर के सामने रखने के बाद आपको एक मंत्र जाप करना है। मंत्र जाप करते हुए आपके ध्यान में, आपके मस्तिष्क में सिर्फ उसी का ख्याल होना चाहिए, इधर-उधर की बातें नहीं होनी चाहिए या फिर कोई डिस्टर्बेंस नहीं आनी चाहिए। तो कृपया फ़ोन को दूर रखते हुए बिल्कुल शांत माहौल में बैठ के जाप करें। मंत्र है ओम रि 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 वर आकर्षय स्वाहा। इस मंत्र को 21 बार जाप करना है और उस काजल के ऊपर जिस तरह से डब्बी होती है उसकी गोल होती है, उसी तरह आपको फिंगर राउंड में घुमानी है, 3 बार घुमानी है और ये मंत्र जाप करना है। मतलब ये घुमाते रहिएगा और मंत्र को जाप करते रहिएगा। जैसे ही 21 बार कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद फिर वो काजल आपको अपनी आंखों में लगानी है या सामने वाला अगर है तो उसकी आंखों में भी लगा सकते हैं। तो इस प्रकार से इसका इस्तेमाल करना है आपको और ये बहुत ही प्रचंड vashikaran है। इसका जो असर है वो देखने से ही हो जाता है, ना कुछ बोलने की ज़रूरत है ना कुछ करने की ज़रूरत, सिर्फ ये आंखों आंखों में ही उसको आपके वशीभूत कर देगा। और होगा ये कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आप दोनों की जो सेटिंग है या जो भी आप प्रेम प्रसंग करना चाहते हैं वो हो जाएगी, बिल्कुल यकीन से हो जाती है। आप इसमें बिल्कुल भी दो राय वाली बात नहीं है। ये बहुत ही प्रचंड vashikaran है। इसको गलत प्रयोग तो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि ये हर हर मतलब किसी भी तरीके से अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो ये काम करता है। अगर कोई साध्वी या साधक करेंगे तो भी ये काम करेगा, लेकिन मैं आपको बार बार कहता हूँ कि इसको गलत प्रयोग ना करें। और ये जो प्रयोग है, अगर शुक्रवार के दिन, सुबह शुक्रवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में या फिर छः बजे अगर आप सुबह नहीं उठ पाते हैं तो फिर शुक्रवार को किसी भी टाइम पे कर सकते हैं। वैसे तो सुबह करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट होगा। और काजल नॉर्मली है, वो आपको मैं बता देता हूँ। मंत्र जो है ओम री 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 वर आकर्षय स्वाहा। काजल की जो डब्बी है उसमें आपको फिंगर जो है अपनी अनामिका उंगली घुमाते हुए ये मंत्र जाप करना है, इक्कीस बार करना है। इक्कीस बार जब जाप करेंगे तब तक आपको उंगली को घुमाते हुए ही बोलना है, क्लॉक वाइज घुमाना है। और इसमें आपको शुद्धता होनी चाहिए, खान पान की शुद्धता, भोजन की शुद्धता होनी चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना है नब्बे दिन पहले से अगर आप बिल्कुल ऑन the spot result देखना चाहते हैं तो। बाकी अगर नॉन वेज वगैरह खाते हैं तो भी रिज़ल्ट आएगा, लेकिन थोड़ा धीरे आएगा क्योंकि आपकी वाइब्रेशन पहले ही कम हो चुकी हैं। तो आपको अगर ये करना चाहते हैं तो आप थोड़ा इसको ध्यान से करिएगा और नॉन वेज छोड़नी पड़ेगी आपको कुछ समय के लिए। और ये करिएगा, इसको करने के बाद आप अगर एक गिलास पानी पी लेते हैं तो आपकी जो ये जो विधि है ये और भी ज़्यादा प्रभाव से काम करती है। इसको कभी भी एक ही मतलब जैसे अगर आप लड़की हैं तो लड़की के ऊपर आजमाए ना, हमेशा इसको अपोजिट सेक्स के ऊपर ही आजमाना है। तो अगर आप किसी घर वालों के ऊपर ये करना चाहते हैं तो ध्यान रहे कि जो वो हैं वो आपके अपोजिट होने चाहिए, यानी कि आपका जो सेक्स है वो अपोजिट होना चाहिए। सेम करेंगे तो इसका असर नहीं आएगा। तो ये आप करिए और ये करने के बाद कमेंट में मुझे बताइए। और मैं सभी के आंसर्स नहीं दे सकता, सभी के रिप्लाई नहीं कर सकता व्हाट्सएप पे, क्योंकि दस हज़ार से ज़्यादा मैसेजेस पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो मैं एक एक करके ही रिप्लाई करूँगा। तो आप कृपया ऐसे मैसेजेस ना करें कि आप मुझे रिप्लाई नहीं करते और ऐसे ऐसे, तो मैं आपको धीरे धीरे रिप्लाई करूँगा। आप बस मुझे डेली मैसेज करते रहिए, दिन में एक मैसेज छोड़ दीजिए, आपका मैसेज मुझे मिलेगा, मैं उसको मैं रिप्लाई कर दूँगा। क्योंकि ऐसा होता है कि बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं और एक के ऊपर एक मैसेज कर देते हैं तो आपका मैसेज नीचे ही रह जाता है। तो इस करके मैसेज मैं आपको नहीं दे पा रहा हूँ जल्दी जल्दी रिप्लाई, लेकिन मैं आपको सभी को रिप्लाई दूंगा। आप थोड़ा सब्र रखिए और कमेंट सेक्शन में आप मुझे अपनी प्रॉब्लम्स बता सकते हैं। और हमेशा की तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि मैं और अचूक vashikaran totka upay और मंत्र yantra लेके आ सकूँ। और मैं चाहता हूँ आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं आपके लिए और भी बढ़िया बढ़िया वीडियो बना सकूँ। और मैं जानता हूँ बहुत सारे क्वेश्चन आप बताना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जगह है, आप बता सकते हैं। और ज़्यादा नहीं, बस इसी के साथ इजाज़त लेना चाहूँगा। ओम नमः शिवाय।